नमस्कार दोस्तों, श्री शिवाय नमस्तभ्यम। अगर आपके जीवन में काफ़ी परेशानियां आ रही हों, काफ़ी टाइम से आप कोई कार्य को कर रहे हैं लेकिन आपका कार्य नहीं हो पा रहा है, काम बनते बनते रुक जाता हो, यदि आपके परिवार में कोई व्यक्ति लंबे समय से बीमार चल रहा हो या कोई कार्य ऐसा है जिसे आप बार बार करते हैं और वह नहीं हो पा रहा है, काफ़ी कोशिशों के बाद पैसा खर्च करने के बाद भी आपका कार्य नहीं हो पा रहा है, तो एक छोटा सा कार्य है जो आपको शनिवार के दिन करना है। आप किसी भी महीने के किसी भी शनिवार के दिन इस उपाय को करेंगे तो आपका कार्य सिद्ध होगा। आपका जो भी मकसद है आप उसमें सफल होंगे। आप जो भी कार्य करने जाएंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। आपके सारे बिगड़े कार्य भी पूरे हो जाएंगे। दो उपाय छोटे-छोटे से हैं। एक पहला है, पीपल का वृक्ष कहीं भी आसपास हो उसमें आपको एक छोटा सा उपाय करना है। एक मुट्ठी काला तिल लेना है। काले तिल बिल्कुल साफ कर लें या फिर आप धो लें, सुखा लें, उसके बाद ही उसे इस्तेमाल करें। एक मुट्ठी आपको काला तिल लेना है, उसे लाल कपड़े में बांधकर पीपल के वृक्ष के नीचे शनिवार की शाम को रख देना है और एक छोटा सा दीपक आपको घी की बाती का, गाय के घी की बाती का दीपक जलाकर आना है। ऐसा आप दो तीन शनिवार को करेंगे तो आपके सारे बिगड़े कार्य पूरे होंगे और कार्य में आ रही बाधाएं भी दूर होंगी। आपके मार्ग में आने वाली जितनी भी बाधाएं हैं उनसे आपकी रुकावट दूर होगी। शनिवार के दिन दूसरा उपाय एक और करना है जो कि है कच्चा दूध। जी हाँ दोस्तों, आपको कच्चा दूध लेना है। एक कटोरी में कच्चा दूध ले लें। पीतल या तांबे की कटोरी नहीं होनी चाहिए। नॉर्मल स्टील की कटोरी में एक कटोरी कच्चा दूध ले लें। उसमें इक्कीस दाने आप काले तिल के डाल लें। काले तिल के पूरे इक्कीस दाने गिनकर डाल लें और उसे शिवलिंग पर अर्पित करें। साथ में आप बेलपत्र हो तो बेलपत्र भी अर्पित करें। ऐसा आप तीन शनिवार तक करें। आपके जो भी बिगड़े काम हैं वह पूरे होंगे और आपकी जीवन में आ रही बाधाएं, बहुत दिनों से जो काम अटके हुए हैं वे भी पूरे हो जाएंगे। आप यह उपाय करके देखें। करने के बाद हमें कमेंट बॉक्स में आकर बताइएगा आपका कार्य हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कई ऐसे उपाय हैं जो हमने हमारे चैनल पर डाल रखे हैं, काफ़ी लोगों को उनसे फ़ायदा भी हुआ है। आप लोग भी इन उपायों को आजमाएं और अपने जीवन की सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाइएगा, एक लाइक they दीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तभ्यम।